Welcome to YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer baby frock for five to six year baby girl, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने दो मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक से एक रेक्टेंगल पीस लिया है, जिसकी ब्रॉडनेस हमने ली है फोर्टी फाइव इंचेस और लेंथ हमने रखी है ट्वेंटी फाइव इंचेस, जिससे हम टॉप बनाएंगे। इस तरीके से हमें टू फोल्ड कर लेना है, सेंटर से फोल्ड करते हुए सबसे पहले, और अच्छे से टू फोल्ड करने के बाद वापस हमें इसे टू फोल्ड कर लेना है। तो फैब्रिक को इस तरीके से हमने फोर फोल्ड किया हुआ है। अब यहाँ पे हमें मार्किंग करनी है। तो फोल्ड एरिया से नाइन इंचेस पे हम मार्क करेंगे। शोल्डर हमें लेना है नाइन इंचेस और यहाँ से आर्म होल हम लेंगे फोर इंचेस और हमें लाइन ड्रॉ करनी है। अब यहाँ पे चेस्ट का पार्ट हम लेंगे सेवन इंचेस। हल्का सा राउंड शेप देते हुए आर्म होल ड्रॉ करना है इस तरीके से। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है, जिसकी लेंथ हमने ली है 25 इंचेस और इसे ओपन करेंगे तो इस तरीके का शेप हमने कट कर लिया है फ्रंट और बैक के लिए। अब यहाँ पे हमें प्लेट्स लेनी है, तो दोनों साइड से टू इंचेस पे हमें मार्क करना है इस तरीके से। आर्म होल से दो इंचेस पे हम मार्क करेंगे दोनों साइड पे फ्रंट और बैक के लिए। और यहाँ पे मार्किंग से हमें राइट टू लेफ्ट फोल्ड करना है और हमें प्लेट्स लेते हुए यहाँ पे पिन कर लेना है। और इसके अपोजिट साइड में हमें लेफ्ट टू राइट प्लेट्स लेनी है मार्क को मिलाते हुए और हमें पिन करना है। और इसी तरीके से सेकंड प्लेट्स को भी हमें यहाँ पे पिन कर लेना है। वन बाय वन प्लेट्स लेते जाना है। इस तरीके से बॉक्स प्लेट यहाँ पे हमें रेडी करनी है और हमें पिन कर लेना है।
तो यहाँ पे एक पार्ट पे हमने प्लीट्स रेडी कर ली है। एट इंचेस ब्रॉडनेस रखते हुए हमें प्लीट्स यहाँ पे रेडी करनी है। इसी तरीके से सेकंड पार्ट पे भी हमें प्लीट्स यहाँ पे रेडी करनी है। देखिए हमने इस तरीके से एट इंचेस ब्रॉडनेस की प्लीट्स हमने यहाँ पे रेडी कर ली है फ्रंट और बैक में। अब यहाँ पे इस तरीके से दो स्ट्रिप्स हमने कट की है, जिससे अपर बॉर्डर पे हमें उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है और वापस रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है और अपर बॉर्डर को यहाँ पे हम रेडी करेंगे। तो देखिए हमने सिलाई कर ली है और यहाँ पे इस फैब्रिक को इस तरीके से मोड़ना है और इसके ऊपर यहाँ पे हमें रॉन्ग साइड पे सिलाई करनी है डबल फोल्ड करते हुए। ये देखिए हमने इस तरीके से बॉर्डर को रेडी कर लिया है और दो स्ट्रिप्स हमने कट की है, जिससे हमें दोनों साइड पे उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है दोनों बॉर्डर पे। ये देखिए हमने इस तरीके से दोनों बॉर्डर पे स्ट्रिप्स को हमने अटैच कर ली है और इससे रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए हमें सिलाई कर लेनी है। इस तरीके से बेल्ट बनाते हुए दोनों साइड को हमें रेडी करना है। ये देखिए हमने इस तरीके से दोनों साइड को रेडी कर लिया है और इस तरीके से हमें अरेंज करना है फ्रंट और बैक को। ये हमारा टॉप बिल्कुल रेडी हो गया है और यहाँ पे बटन्स अटैच करते हुए दोनों पार्ट्स की बॉर्डर को हमें क्लोज करना है वन साइड पे। यहाँ पे हम बटन्स लगाएंगे। अब यहाँ पे वापस हमें इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पे आर्म होल को हमें रेडी करना है। तो आर्म होल के लिए हमने दो स्ट्रिप्स कट की है, जिसे इस तरीके से हमें यहाँ पे उल्टा रखना है और स्ट्रिंग्स बनाते हुए हमें स्ट्रिप्स को यहाँ पे अरेंज करना है। तो फोर इंचेस स्ट्रिंग्स हमें यहाँ पे रेडी करनी है। फोर इंचेस पे मार्क करेंगे और यहाँ से हमें आर्म होल पे इसे उल्टा रखते जाना है यहाँ तक आर्म होल को मिलाते हुए, और यहाँ पे भी हमें फोर इंचेस एक्स्ट्रा रखते हुए इसे अटैच करना है इस तरीके से। और यहाँ पे राइट साइड में भी हमें आर्म होल के ऊपर स्ट्रिप्स को उल्टा रखना है। इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ से हम अरेंज करेंगे, यहाँ तक सिलाई करेंगे फ्रंट साइड पे और यहाँ से एट इंचेस हमें एक्स्ट्रा रखते हुए सिलाई करनी है। ये देखिए हमने इस तरीके से सिलाई कर ली है। दोनों आर्म होल पे स्टिप्स को उल्टा रखते हुए और वापस हमें इसे रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। और यहाँ पे स्ट्रिंग्स बनाते हुए हम इसे अटैच करेंगे। फोर इंचेस लेंथ की स्ट्रिंग्स यहाँ पे हमें रेडी करनी है दोनों साइड पे। इस तरीके से एट इंचेस पे मार्क करना है और यहाँ से हम एक्स्ट्रा स्टिप्स को रिमूव करेंगे और यहाँ तक हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है और बैक साइड पे स्टिक्स को हमें अटैच कर लेना है। इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में सिलाई करना है। ये देखिए हमने इस तरीके से स्ट्रिंग्स बनाते हुए आर्म होल्स को हमने रेडी कर लिए हैं। इस तरह से वापस हमें इसे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे फ्रंट साइड पे हमें पैटर्न करनी है, तो ऊपर से थ्री इंचेस डाउन पे हमें मार्क करना है। सेंटर पे हम मार्क करेंगे जो हमारे बॉक्स प्लेट है इसके ऊपर, और यहाँ से हमें फोल्ड करते हुए प्लीट्स लेनी है और मार्क को मिलाते हुए हम दोनों साइड से फोल्ड करेंगे और इस तरीके से हमें पैटर्न रेडी करनी है और यहाँ पे हमें सिलाई करनी है। इस तरीके से ऊपर से हमें सिलाई करते हुए इसे फिक्स कर देना है। ये देखिए हमने इस तरीके से पैटर्न हमने रेडी कर ली है दोनों साइड पे, फ्रंट और बैक पे। अब यहाँ पे वापस हमें सेंटर से two and half inches down पे हमें मार्क करना है और यहाँ पे भी हमें इस तरीके से फोल्ड करते हुए पैटर्न यहाँ पे रेडी करनी है। इस तरीके से दोनों साइड से फोल्ड करेंगे और सेंटर पे हमें सिलाई करनी है। फ्रंट और बैक को हमें रेडी करना है। ये देखिए हमने इस तरीके से फोल्ड करते हुए पैटर्न रेडी कर ली है और फ्रॉक की जो नीचे वाले बॉर्डर है इसे भी रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। तो ये देखिए हमने बॉर्डर को भी हमने फोल्ड कर लिया है पूरे राउंड में। अब यहाँ पे वन साइड को क्लोज करने के लिए हमने जो बेल्ट रेडी किए हैं इसके ऊपर हमें आई बटन करते हुए इसे अटैच कर लेना है। ऊपर से थ्री इंचेस डाउन पे हम मार्क करेंगे और यहाँ से one by one three inches down पे मार्क करते जाना है, जहाँ पे हमें बटन अटैच करने हैं, इसलिए इस तरीके से। और इस मार्क को मिलाते हुए बटन्स हमें अरेंज करने हैं इस तरीके से। और हमें इसे अटैच कर लेना है। और इसी के साथ ही डिज़ाइनर बेबी फ्रॉक हमारा रेडी है। दोस्तों, अगर आपको ये हमारी डिज़ाइन अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और उस बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.